अफेलो फ्रेंट्स नमस्कार विप्रो लिंटेट की बात करते हैं विप्रो लिंटेट का स्टॉक प्राइश 383 में 20 जून 2023 को कमपनी ने गवारे के अनौश्मेंट को इसे के बारे में बात करते हैं आपने बाइबाइब का डिटेल लेका होगा अब बाइबाइब का जो ओपनिंग डेट है उसका भी अपडेट आ गया है तो अब अन्तिम चरण में है ये तो आपके पास विप्रो के शेयर्स हैं रिकॉर्ड डेट के अनुसार अलिजिबल होंगे जो शेयर्स रोल्डर्स वो अप्लाई करेंगे दोस्तों और रिकॉर्ड डेट 16 जूंदो हजाट तेश थी तो विप्रो लिम्टेट के बारे में बात करते हैं इस वीडियो में और सुरुआत से बात करेंगे स्टार्टिंग और यह कर रही है बैवएक कमिंज कमपनी खुद खरीदारी कर रही है 700 वाला शेयर 383 में और जो बाइबेक जो प्राइज है 445 का दोस्तों तो सबसे फ़ली डिटेल की बात करते हैं सुरुआत से बात करते हैं स्टार्टिंग से बात करते हैं लेकिंगे अपडेट है और य 21 एकुटी शेर्स होंगे 26 करोड 96,62,921 एकुटी शेर्स होंगे और फेस वैल्य आप टू रुपीज और जो बाइबाइब का प्राइज है चारसो पैतालिस गधाइब का जो प्राइज है 400 पैतालिस का है अब बात करते रिकॉर्वड देट और ऐक्स डेट की बात करते हैं बायबेक से पहले जिन्होंने खरिडारी की है तो वो शेर्स होल्डर एलीजीमेल होंगे पार्टिस्पेट कर सकते हैं 16 जून 2023 को डिमेट में हमारे शेर्स होने चाहिए जिन्हों ने 16 जून 2023 से पहले खरीदारी की है वो अलिजिबल होंगे बाइबैक के लिए पाटिस्पेट कर सकते हैं बाइबैक में आगे जो डिटेल है दोस्तों जो अपडेट आया है बाइबैक प्रोग्राम बाइबैक ओपन ऑन थर्जडे जून 2022 2023 से यह ओपन हो रहा है बाइबैक को जून 2023 तो यह डेट है दोस्तों इस डेट में अपलाई करना होगा जिनके पास विप्रो के शेर हैं रिकॉर्ड देट के अनुसार एक और अपडेट दिया है जो रिजर्ब काटिकरी है स्मॉल इंवेस्टर शेयर होल्डर के लिए 62 शेयर्स फॉर्ड एब्री टू सिक्टी फाइव एकुटी शेयर्स और स्मॉल इंवेस्टर दो लाग से नीचे जिनका इंवेस्टमेंट है और जो जर्नल का टिकरी के लिए अपडेट है और 26 एकुटी शेयर्स होंगे 603 एकुटी शेयर्स में तो अपडेट है तो बाइबेक का जो ओपन डेट है उसका अपडेट आ गया 22 यून दोहजाट तेश और जो रेस्टार है के फिंटेक लिम्टेड है और आने वाले दिनों में कि नतीजें आएंगे हो सकता है कि डिप्रेंट का भी आनास्मेंट हो नतीजें अच्छे होंगे त स्टॉक में तेजी भी देखने को मिल सकती है कंपनी खुद 445 में खरीदारी कर रही है और 383 का भाव है अब जो पार्टिस्पेट कर रहे हैं अगर उनके शेर्स लग जाते हैं तो उपर की तरफ बिकेंगे और जो एक्स्राइश यह नहीं पिकेंगे तो फिर से अकॉनमा जाएंगे और जो पार्टिस्पेंट नहीं करना चाहते हैं तो आने वाले समय में जैसे कि क्यूवन के नतीजें आएंगे उसमें रेवनियू और इंकम बढ़ेगा तो स्टॉक अपने आप उपर की तरफ जाता हुआ दिखेगा और आइटी सेक्टर में तेजी होगी तो उ सब्सक्राइब करें लाइक करें शेयर करें कमंड करें जैहिन बंदे मात्रा